लोकसभा चुनाव में विधानसभा चुनाव वाली गलती से बचना चाहते हैं Tejashwi Yadav. ऐसी क्या गलती विधानसभा चुनाव के दौरान Tejashwi Yadav से हुई थी और क्या है 30 सीटों की दावेदारी के पीछे का पूरा पूरा गणित, ये पूरी इक्वेशन जो है, आइए आपको एक एक करके समझाते हैं। तो दरअसल बिहार में सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला है वो काफी दिनों से चर्चाओं का विषय रहा है, चाहे nda की बात करें या फिर इंडी अलायंस की। सीट शेयरिंग का फॉर्मूला अभी पूरी तरीके से साफ नहीं हो पाया है। nda में सीट शेयरिंग के फॉर्मूले के हिसाब से पशुपति पारस को एक भी सीट नहीं दी गई, जबकि जब से नीतीश कुमार यादव nda का हिस्सा हो गए हैं तब से लालू प्रसाद यादव की पार्टी यानी कि rjd फ्रंट फुट पर आ गई है। बिहार में क्योंकि 40 सीटें हैं और rjd ने सूबे में 40 में से 30 सीटों पर चुनाव लड़ने का मन बना लिया है। rjd ने congress को 7 सीटें ही ऑफर की हैं और बाकी की जो 3 सीटें हैं वो लेफ्ट पार्टियों के लिए rjd ने रख छोड़ी हैं। हालांकि congress ने 11 सीटों की मांग की थी, जबकि rjd ने 7 सीटें ऑफर की हैं। बिहार congress चुनाव समिति की 16 मार्च यानी कि आज बैठक होगी, जिसके बाद स्थिति थोड़ी सी साफ हो पाएगी। लेकिन rjd 30 सीटें क्यों अपने पास रखना चाहती है, आइए समझते हैं। तो दरअसल rjd congress को ज्यादा सीटें देने के मूड में दिखाई नहीं दे रही है और वजह यह है कि 2020 के चुनाव के नतीजे बहुत अच्छे नहीं आए थे। 2020 में rjd ने 243 सीटों से 144 उम्मीदवार उतारे थे और 75 सीटें जीती थी। लेकिन अगर ओवरऑल अलायंस की बात करें तो महागठबंधन के खाते में 110 सीटें ही आई थी, यानी कि rjd का अकेले का जो परफॉर्मेंस था वो ज्यादा अच्छा था और इसीलिए rjd 30 सीटें अपने पास रखना चाहती है। congress ने मैदान में उस वक्त 70 उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन सिर्फ 70 में से 19 सीटों पर ही जीत दर्ज कर पाई थी। जेडीयू ने भले ही 43 सीटों पर जीत दर्ज की हो, लेकिन nda के साथ अलायंस किया और उसके बाद 125 सीटों के साथ सरकार बना ली थी। तो बिहार में क्योंकि मैजिकल फिगर 122 सीटें हैं, कहा यह जाता है कि 2020 में गठबंधन सरकार बनाते बनाते रह गया था और उसके पीछे rjd सीधे सीधे congress को जिम्मेदार मानती है। rjd अब भी मानती है कि congress की 70 सीटों की अगर जिद नहीं होती तो इनमें से आधे से ज्यादा जो सीटें थीं वो rjd जीत जाती, यानी कि महागठबंधन सरकार बना लेती। Tejashwi Yadav को अब 2024 लोकसभा चुनाव में अपना कद मजबूत करने का मौका नजर आने लगा है। rjd congress को 7 से ज्यादा सीटें देने के मूड में नहीं है। rjd में congress को लेकर भरोसे की कमी दिखाई दे रही है। rjd इस बात को लेकर श्योर नहीं है कि जो सीटें congress को दी जाएंगी उस पर भी congress जीत दर्ज कर पाएगी या भी नहीं, और अगर जीत दर्ज कर लेगी तो congress प्रत्याशी जीत भी गए अगर, तो क्या उनकी आस्था आईएनडीआईए गठबंधन के साथ बनी रहेगी, इस पर भी rjd को संदेह है। Tejashwi Yadav अपनी पार्टी के मजबूत और भरोसेमंद चेहरों पर दांव खेलना चाहते हैं और ज्यादा से ज्यादा सीटों पर अपने चेहरों को ही, अपने भरोसेमंद उम्मीदवारों को ही उतारना चाहते हैं। अब जरा 2019 लोकसभा चुनाव का भी जिक्र कर लेते हैं। दरअसल rjd के नेतृत्व में महागठबंधन में congress 9 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। 2019 में rjd 19 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। rjd ने अपने कोटे से एक सीट भाकपा माले को दी थी, यानी rjd ने 20 सीटें अपने पास रखी थी। तब विपक्षी गठबंधन का हिस्सा उपेंद्र कुशवाहा पार्टी भी महागठबंधन के साथ थी, जिन्होंने पांच सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारे। जीतन राम मांझी ने भी पांच कैंडिडेट अपने उतारे थे, सहनी ने भी तीन कैंडिडेट अपने मैदान में उतारे थे। तो कुल मिलाकर तेजस्वी की स्ट्रेटेजी अगर अब की बार देखें तो पिछली बार से बिल्कुल अलग दिखाई दे रही है। जरा सा भी लूप होल rjd Tejashwi Yadav जीत को लेकर छोड़ना नहीं चाहते हैं, अपनी जीत को सुनिश्चित करना चाहते हैं और यही वजह है कि तीस सीटें rjd अपने पास रखना चाहती है और congress को छह से सात सीटों में निपटा देना चाहती है।